आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी यह वैफल्स जो हम सॉप्शों म lls में परेख चुप स्टोर्स परां चाने बताने जारी हूं अगया रिसीपी आप एंजॉई-वश्च आइसक्रीम के साथ में कि यह प्लेन ऐसे ही वैपल्स यह बहुत ही यह डेष्टी होता है और बहुत ही ईजली बन जाता है काफी कम समय में वीडियो स्टाट करें यह रेविस्ट है कि प्लीस सब्सक्राइब करें और ज्यादस यह पसंद आए तो लाइक करें और अब चलतें रेचिपी के लिए यह म मैंने मैनुल वाला लिये है है हैं इसमें और यह बैफल मेकर मुझे काफी अच्छा लगा क्योंकि मैंने जो मिनी रेड कलर के बहुत सारे अमेजन पर देखेंगे मिल जाएंगे आपको लेकिन उसको मैने रेखा कि वह एक से दो बैफल बनाने में हीट हो जाता है और उसे हैंडल करना काफी कठिन होता है तो इस तरीके से आप कई वैफल उस पर नहीं बना सकते हैं और मुझे यह ज्यादा अच्छा लगा और इसका नॉन स्टिक कोटिंग काफी अच्छा है और यह कोई स्पॉंसर वीडियो नहीं है जैसा कि आप जान सकते कि मैं अभी यूट्यूब पर नहीं हूं तो मुझे कोई स्पॉंसर सिफ और किसी भी तरह की नहीं मेली लेकिन मुझे यह प्रोड़क्त बार अच्छा लगा और इसका सांडविच मेकर भ अब चलते वाफल मनाने के लिए इसके लिए हमने ले लिया है वन फूर्थ कप मिल्क और वन फूर्थ कप कर्ड दही और साथ में डाल देंगे आधा कप चीनी और साथ में ले लिया है ओन थर्ड कप ऑयल अगर यूज कर रहें तो यह निव्टरल फ्लेवर का हो तो अब चलते अपने ड्राइ इंडिएंट को मिला लेते हैं इसके लिए हमने ले लिया है हाफ कप मैदा और वन टेबल स्पून कॉन फ्लोर साथी में हम एड कर देंगे हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और वन फूर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा और चुकि में यह चॉ और साथ में हमने डाल दिया है एक पिंच नमक इससे कोई भी मीठी चीज का स्वाद बहुत ही उभर के आता है और इसे हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स हमें नहीं करना है बस इसका लंप्री मिक्चर हमें रेडी कर लेंगे और अब देख सकते हैं कि जब हमारा जो है अच्छे बैटर रेडी हो गया है तो चलते हैं हम अपने वैफल मेकर को प्रीवीट कर लेते हैं इसे थोड़ा सा प्रीवीट करेंगे थोड़ा जब गर्म हो जाएगा बहुत जादा हीट करने की जरूरत नहीं है थोड़ा हीट कर लेंगे और इसके बात इस पर वेजटेबल ऑईल जो है गी आप बटर जिसमें भी बनाना चाहें उसे हलका सा ग्रीज कर देंगे जिसे हमारे वैपल आसानी से निकल लाएंगे बिलकुल भी चिपकेंगे भी नहीं और अब हम बैटर को पोर करेंगे आप देख सकते इसकी कंसिस्टेंसी बहुत जादा थिक भी नहीं है और पतली रनी सी है तो इस तरीके से बैटर हमने पोर कर दिया और इतना कॉंटिटी रखना है कि यह बाहर की तरफ ना निकले और सारे उसके लेवल्स बराबर हो इस तरीके से हम बराबर कर लेंगे और यह हमारा वैफल एक साइट से जब सिख जाए तीन से चार मिनट के बाद में टर्न करके दूसरे साइट भी सेख लेंगे और देख सकते कि कितना बढ़िया हमारा यह वैफल दोनों साइट से सिख चुका है तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से जो मार्केट में दो-दो-धाइडाइसों के हम खरीते है ना वैफल्स वह हम आसानी से वैफल्स हमारे रेडी हो गए है और आप देख सकते हैं वैफल्स अब रेडी तो हो गए लेकिन आपको अगर और क्रिस्पी चाहिए तो दो से तीन मिनिट तक बिल्कुल लो हीट पर और खुक कर लेंगे और ध्यान रहें इसे पकाने के लिए हाइट बिल्कुल भी न रख और शॉप चाहते हैं तो बस एक बार ड़न हो जाए आप चेक कर सकते हैं और फिर जो है निकाल लीजे लेकिन क्रिस्पी चाहिए तो इसे दो से तीन मिनट लो हीट पर और कुक कर लेंगे और इस तरीके से देखिए हमने क्रिस्पी और सॉप दोनों ही मेरे दोनों बच्च और देख सकते हैं कि इतने आसान तरीके से यह वैफल्स हमारे बन गए हैं और यह वैफल मेकर भी मुझे तो पसंद आया क्योंकि मैंने रेड वाला जो आता है अलेक्रिक वाला उसमें आसानी से निकल भी नहीं रहा था वो श्टिक हो जाया था उसाथ में दो बनाने के बा करेंगे इस तरीके से वैनिला आइसक्रीम बटर स्कॉच या चॉकले आइसक्रीम जो भी आपकी फेवरिट आइसक्रीम हो और साथ में इस पर डुजल करेंगे थोड़ा सा चॉकलेट आप जिस भी तरीके से यह वैफल खाना चाहते हो उस तरीके से खा सकते हैं मेरे घर पर तो इसी तरीके से पसंद है और यह जो है आप बनाएंगे बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाला है बढ़ों को भी सब को बहुत पसंद आएगा और एक बच्चे को बटर स्कॉच पसंद थी तो मैंने बटर स्कॉच के साथ सर्फ किया और यह दूसरा चॉकलेट आइसक्रीम लाइक करता है तो इसलिए मैंने इसे चॉकलेट आइसक्रीम के साथ सर्फ किया है तो है ना यह बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से स आपको सबके मन की फ्लेवर और आइस्क्रीम के साथ में आप घर पर इजली सर्व कर सकते हैं जरूर बनाइएगा और बताइएगा कि आपका जो है वैफल कैसा गया और बच्चों को कैसा पसंद आया फिर मिलती हो एक नई रेसिपी के साथ गुडबाय फ्रेंट्स टेक केर थैंक यू पर वाचिंग थैंक यू पर सब्सक्राइब और दो नोट फॉर्गेट तो सेयर थैंक यू फ्रेंट्स